नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। नवरात्र चल रहे हैं और नवरात्र में आप में से अधिकतर लोगों ने उपवास ज़रूर रखा होगा। उपवास का सीधा सीधा अर्थ है उपवास, परमात्मा के उप में वास करना, यानी कि हम खाने में बहुत अधिक मन ना लगा करके अधिक मन परमात्मा में लगाएं। इसीलिए बहुत ज़्यादा कुक्ड फूड से हम दूर रहते हैं, उपवास रखते हैं, परमात्मा के उप में वास करते हैं, प्रतिक्षण परमात्मा का स्मरण करते हैं। यूँ तो उपवास के अनेकानेक लाभ हैं और अगर हम रिलीजियसली ना देखें, साइंटिफिकली भी देखें तो आज विज्ञान ने भी प्रूव कर दिया है कि fasting is very very important for human body and for overall wellbeing, चाहे हम फिजिकल वेलबींग की बात करें या मेंटल की। लेकिन फिर भी एक मिथ है, कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली हम ये सोचते हैं कि if we are fasting तो हमारा Metabolism गिर जाता है, Metabolism रेट कम हो जाता है। अगर आपको भी ऐसा मिथ है, क्योंकि अगर कोई चीज़ साइकोलॉजिकली हमें इफेक्ट करती है तो निश्चित रूप से उसका प्रैक्टिकल इफेक्ट भी हमें दिखने लगता है। ये हमारे विचारों की शक्ति है, ये हमारे पावर ऑफ थॉट्स हैं। Metabolism आपका बना रहे उसके लिए आप क्या योगाभ्यास करेंगे ये मैं आज आपको बताऊंगी। इन बहुत आसान सी क्रियाएं हैं क्योंकि यू आर ऑलरेडी फास्टिंग, तो बहुत ऐसी क्रियाएं जो विगरस हैं, जो आपको थकाने वाली हैं, वो हम नहीं करेंगे। आपका Metabolism रेट को बरकरार रखने के लिए, बूस्ट करने के लिए कौन सी योग की क्रियाएं करनी हैं, आइए जानते हैं।
कमर सीधी करके बैठेंगे, पैरों को इस प्रकार से फोल्ड करेंगे कि दाईं एड़ी दाएं हिप को छू जाए और बाएं एड़ी बाएं हिप को छू जाए। घुटनों के बीच में गैप रहेगा। थोड़ा सा आगे भी आ सकते हैं अपने मैट के अनुसार अपने आप को एडजस्ट करना, और फिर हाथों का सहारा लेते हुए, कोहनियों का सहारा लेते हुए इसी स्थिति में लेट जाना। गर्दन बिल्कुल सीधी, कमर बिल्कुल सीधी, और इस स्थिति में अपने हाथों को सर के ऊपर ले आना और अपोजिट हाथ से अपोजिट कोहनी को पकड़ने का प्रयास करना। यथा सामर्थ्य स्थिति में रुकना नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ। फिर धीरे से हाथों को वापस ले आना और धीरे धीरे से उसी स्थिति में बैठ जाना। तीन बार आप इसको रिपीट कर सकते हैं। फिर आप अपने पंजों को मिला लेंगे, एड़ी खुली रहेगी, दोनों घुटनों के बीच में बराबर का गैप रहेगा और हाथों को इस प्रकार से ऊपर ले जाना कि दाएं हथेली से बाएं कंधे को छूना, बाएं हथेली से दाएं कंधे को छूना। यथा सामर्थ्य रुकना, धीरे से हाथों को वापस ले आना। इसको भी तीन बार तक रिपीट कर सकते हैं।
क्रियाओं का नियमित अभ्यास करें और सचमुच का उपवास रखें, यानी व्रत रखें, चरत ना रखें। कोशिश करें कि जितना मैक्सिमम आप फ्रूट्स का सेवन कर सकें, फ्रेश जूसेस का सेवन कर सकें, अपने आप को पानी पी करके हाइड्रेटेड रखें और परमात्मा के उप में वास करें। धन्यवाद।